नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका आपके अपने इस यूट्यूब channel में। दोस्तों, इस वीडियो में हम लूसेंट वस्तुनिष्ठ समान ज्ञान पर आधारित Mahajanpad काल, जो कि 600 बीसी से 350 बीसी तक था, से रिलेटेड क्वेश्चंस करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, सूची वन को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए। दोस्तों, सूची वन में Mahajanpad के बारे में बताया गया है और सूची दो में राजधानी है उसकी, तो आपको मिलान करना है। तो जिसे इसमें गंधार जो है उसकी राजधानी थी तक्षशिला, सूरसेन की राजधानी थी मथुरा, वत्स की कौशाम्बी और कौशल की थी श्रावस्ती। अगला प्रश्न है, हर्यंक वंश के शासक को कुणिक कहा जाता था, तो किस शासक को कहा जाता था? इसका सही आंसर है अजातशत्रु। आपको अजातशत्रु के बारे में बता दें दोस्तों, ये बिंबिसार के पुत्र थे अजातशत्रु। अगला प्रश्न है, किस शासक ने गंगा एवं सोन नदियों के संगम पर पाटलिपुत्र नामक नगरी की स्थापना की थी? उसका सही आंसर है उदयन। अगला प्रश्न है, शिशुनाग वंश का वह कौन सा शासक था जिसके समय में वैशाली में द्वितीय बौद्ध संगति का आयोजन किया गया था? उसे काकवर्ण के नाम से भी जाना जाता था और इसका सही आंसर है कालाशोक। अगला प्रश्न है, 323 ईसा पूर्व में सिकंदर महान की मृत्यु हुई थी, तो कहाँ हुई थी दोस्तों? तो बेबीलोन में हुई थी। अगला प्रश्न है, सिकंदर महान एवं पोरस की सेनाओं ने निम्नलिखित में से किस नदी के आमने सामने वाले तटों पर पड़ाव डाला हुआ था? और इसका सही आंसर है झेलम के तट पर। अगला प्रश्न है, किस प्रकार का मृदभांड भारत में द्वितीय नगरीकरण और शहरीकरण के प्रारंभ का प्रतीक माना गया? तो सही आंसर है उत्तरी काले पालिशकृति बर्तन। अगला प्रश्न है, पाली ग्रंथों में गांव के मुखिया को क्या कहा जाता है? वह सही आंसर है भोजक या ग्राम भोजक। उज्जैन का प्राचीन नाम था, तो उज्जैन का प्राचीन नाम क्या था दोस्तों? अवंतिका। नंदवंश का संस्थापक कौन था? ये सही आंसर है महापद्मानंद। अगला प्रश्न है, ग्रीक यूनानी लेखकों द्वारा अग्रमीज या जेंडरमीज कहा गया है, किसे कहा गया है? धनानंद को कहा गया है। दोस्तों, धनानंद नंदवंश का अंतिम शासक था जिसकी मृत्यु कौटिल्य के नीति के द्वारा हुई थी। अगला प्रश्न है, प्राचीन भारत में पहला विदेशी आक्रमण किनके द्वारा किया गया था? यह सही आंसर है ईरानियों के द्वारा। अगला प्रश्न है, प्राचीन भारत में दूसरा विदेशी आक्रमण एवं पहला यूरोपियन आक्रमण किनके द्वारा किया गया था? यह सही आंसर है यूनानियों के द्वारा किया गया था। बढ़ते अगले प्रश्न में, ईरान के हखमनी वंश के किस शासक ने भारतीय भूभाग को जीतने के बाद उसे फारस साम्राज्य का बीसवां प्रांत क्षत्रपी बनाया था?
और इसका सही आंसर है डेरियस या दारियबाहु प्रथम। अगला प्रश्न है, हाइडेस्पस या वितास्ता, आधुनिक नाम झेलम का युद्ध 326 बीसी किन किन शासकों के बीच हुआ था? तो सही आंसर है सिकंदर एवं पोरस के मध्य। दोस्तों पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि वर्तमान में जो नदियां हैं उनका पौराणिक नाम क्या-क्या था, तो आइए एक बार और रिवाइज करते हैं। पारुष्णी जो है वो रावी नदी को कहा जाता था। अस्कनी जो कहा जाता था चेनाब नदी को कहा जाता था। अ, अगला प्रश्न है, सिकंदर ने भारत पर कब आक्रमण किया? इसका सही आंसर है 326 ईसा पूर्व। अगला प्रश्न है, सूची एक को सूची बी दो के साथ सुमेलित कीजिए, यानी कि सूची एक में शासक का नाम दिया गया है और सूची दो में वो किस वंश से बिलोंग करते थे उसके, उसके बारे में बताया गया है। तो इसमें सही आंसर होगा बिंबिसार हरियंक वंश के वंश के शासक थे, कालाशोक शिशुनाग वंश के शासक थे, महापद्मानंद मौर्य वंश के, महापद्मानंद नंद वंश के शासक थे और बिंदुसार जो है वो मौर्य वंश के शासक थे। अगला प्रश्न है, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए। Mahajanpad के बारे में बताया गया है और वो आधुनिक क्षेत्र जिससे ये बिलोंग करते हैं उसके बारे में बताया गया है। तो दोस्तों मगध जो है वो वर्तमान में पटना एवं गया जिले में फैला हुआ था। दूसरा वत्स जो कि इलाहाबाद में था। तीसरा कौशल जो कि मालवा में था, कौशल जो कि अवध में था और अवंती जो कि मालवा वाले इलाके में था। अगला प्रश्न है, मगध की प्रथम राजधानी कौन सी थी? इसका सही आंसर है गिरिव्रज या राजगृह। अगला प्रश्न है, किस शासक द्वारा सर्वप्रथम पाटलिपुत्र का राजधानी के रूप में चयन किया गया था? इसका सही आंसर है उदयन के द्वारा। अगला प्रश्न है, सोलह महाजनपदों की सूची उपलब्ध है किस निकाय में? तो अंगुत्तर निकाय में। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से मगध का कौन सा राजा सिकंदर महान का समकालीन था? इसका सही आंसर है धनानंद। अगला प्रश्न, प्रथम मगध साम्राज्य का उत्कर्ष किस सदी में हुआ था? वैसे सही आंसर है छठी सदी ईसा पूर्व में। सिकंदर की भारत में सफलता के निम्न कारण थे। इसमें पहला कारण दिया गया, भारत में तब कोई केंद्रीय सत्ता नहीं थी। दूसरा, उन, उसकी सेना श्रेष्ठ प्रकार की थी। तीसरा, उसे देशद्रोही भारतीय शासकों का सहयोग मिला। चौथा, वो एक अच्छा प्रशासक था। तो इनमें से सारे के सारे ऑप्शन सही है दोस्तों। अगला प्रश्न है, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए तथा सूची के नीचे दिए गए कूट को सही के साथ उत्तर के साथ चुनिए। सूची एक में दोस्तों राजा का नाम दिया गया है, सूची दो में राज्य का नाम दिया गया है। तो प्रद्योत जो है वो अवंती के राजा थे, उदयन जो है वो वत्स के राजा थे, प्रसेनजीत जो है वो कौशल के राजा थे और अजातशत्रु जो है वो मगध के राजा थे। तो ये इसका सही मिलान है। अगला प्रश्न है, अभिलेखीय साक्ष्य से प्रकट होता है कि नंद राजा के आदेश से एक नगर नहर खोदी गई थी। तो किस राजा के आदेश से एक नहर खोदी गई थी? तो कलिंग में, कलिंग में नंद राजा थे, उनके आदेश से एक नहर खोदी गई थी। अगला प्रश्न है, पहला ईरानी शासक जिसने भारत के कुछ भाग को अपने अधीन किया था? तो इसका सही आंसर है डेरियस। मगध के राजा अजातशत्रु का सदैव किस गणराज्य के साथ युद्ध रहा? इसका सही आंसर है वज्जी संघ यानी वैशाली के साथ। वज्जी संघ के विरुद्ध मगध राज के किस प्रशासक ने प्रथम बाद रथ मूसल, एक ऐसा रथ जिसमें गदा जैसा हथियार जुड़ा था, तथा महा महाशील कंटक यानी पत्थर फेंकने वाला एक युद्ध यंत्र नामक गुप्त हथियारों का प्रयोग किया गया था? इसका सही आंसर है अजातशत्रु। अगला प्रश्न, नंदवंश का अंतिम सम्राट कौन था? इसका सही आंसर है धनानंद। अगला प्रश्न है, भारत में सिक्कों या मुद्रों का प्रचलन कब हुआ? 600 ईसा पूर्व में। निम्न राजाओं पर विचार कीजिए, अजातशत्रु, बिंदुसार और प्रसेनजित, इनमें से कौन कौन बुद्ध के समकालीन थे? इसका सही आंसर है अजातशत्रु और प्रसेनजीत, एक और तीन। दोस्तों अजातशत्रु जो हर्यंक वंश के शासक थे और प्रसेनजित थे, दो जो थे वो बुद्ध के समकालीन थे। बिंदुसार जो है वो बाद के शासक थे। अगला प्रश्न है, छठी सदी ईसा पूर्व के दौरान बड़े राज्यों के उदय का मुख्य कारण क्या था? इसका सही आंसर उत्तर प्रदेश और बिहार में व्यापक पैमाने पर लोहे के लोहे का उपयोग। अगला प्रश्न है, मगध सम्राट बिंबिसार ने अपने राजवैद्य जीवक को किस राज्य के राजा की चिकित्सा के लिए भेजा था? और इसका सही आंसर है अवंती के राजा। अगला प्रश्न है, किस शासक ने अवंती को जीतकर मगध का हिस्सा बना लिया? इसका सही आंसर है शिशुनाग। अगला प्रश्न है, किस मगध सम्राट ने अंग का विलय अपने राज्य में कर लिया? इसका सही आंसर है बिंबिसार। अगला प्रश्न है, शिशुनाग ने किस राज्य का विलय मगध साम्राज्य में नहीं किया? और इसका सही आंसर है काशी। अगला प्रश्न है, काशी और लिच्छवी का विलय मगध साम्राज्य में किसने किया? और सही आंसर है अजातशत्रु। अगला प्रश्न है, मगध साम्राज्य के बारे में कौन सा कौन सा कथन सही नहीं है?
पुराणों एवं महाकाव्यों के अनुसार इसकी स्थापना बृहद्रथ ने की थी। महापद्मानंद ने इसे सर्वाधिक विस्तार प्रदान किया तथा सर्वक्षत्रांतक यानी क्षत्रियों का अंत करने वाला एवं इकराट की उपाधि धारण की। गिरिव्रज, राजगृह और पाटलिपुत्र एवं वैशाली क्रमशः इसकी चार राजधानियां बनी। तो दोस्तों इसमें से कोई भी कथन सही नहीं है, क्योंकि मगध साम्राज्य की स्थापना बृहद्रथ ने नहीं की थी और महापद्मानंद ने इसका इसे सर्वाधिक विस्तार प्रदान नहीं किया था। दोस्तों गिरिव्रज, राजगृह और पाटलिपुत्र वैशाली इसकी चार राजधानियां नहीं बनी थी। दोस्तों जो क्षत्रियों का अंत करने वाला था उसे पौष्यमित्र शुंग कहा जाता था। अगला प्रश्न है, सिकंदर के आक्रमण के समय उत्तर भारत पर निम्नलिखित राजवंशों में से किसका एक शासन था? और इसका सही आंसर है नंद वंश का एक शासन था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक ईसा पूर्व छठी शताब्दी में भारत में प्रारंभ में भारत का सर्वाधिक शक्तिशाली नगर राज्य था? इसका सही आंसर है मगध। दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन में वैशाली जो है वो मगध साम्राज्य की राजधानी नहीं थी, गिरिव्रज, राजगृह और पाटलिपुत्र थी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन-कौन से भारत पर ईरानी आक्रमण के प्रभाव के रूप में माना जाता है? और इसका सही आंसर है सभी के सभी, यानी कि खरोष्ठी लिपि का प्रचार, अभिलेख उत्कीर्ण करने की कला का प्रचार, ईरानियों की क्षत्रप प्रणाली का प्रचार, घंटा आकार के गुंबज की कला का प्रचार और स्त्री अंगरक्षकों की नियुक्ति। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा एक सिकंदर के आक्रमण का प्रभाव नहीं था? सही आंसर है उसने भारत को यूनान की रियासत बनाया। दोस्तों उन्होंने भारत को यूनान की रियासत नहीं बनाया था, वो वहां से लौट के चले गए थे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस राज्य में गणतंत्रात्मक शासन व्यवस्था नहीं थी? और इसका सही आंसर है मगध। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किसे सेनिया नियमित और स्थायी सेना रखने वाला कहा जाता था? उसका सही आंसर है बिंबिसार। दोस्तों बिंबिसार हर्यंक वंश का शासक था जिसे सेनिया कहा जाता था। निम्नलिखित में से किसे उग्रसेन या भयानक सेना का स्वामी कहा जाता था? और इसका सही आंसर है महापद्मानंद। दोस्तों महापद्मानंद ने नंद वंश की स्थापना की थी। अगला प्रश्न है, और धनानंद इसमें इस क्वेश्चन में एक ऑप्शन है, वो इसका अंतिम शासक था।
अगला प्रश्न है, डेरियस या दारी बाहू एक ने 516 ईसा पूर्व में सिंधु के तटवर्ती भूभाग को जीतकर उसे ईरान का बीसवां क्षत्रपी प्रांत बनाया था। उसे कितना राजस्व प्राप्त होता था? इसका सही आंसर है तीन सौ साठ तीन सौ साठ टैलेंट। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सिकंदर के साथ भारत आने वाला इतिहासकार नहीं था? इसका सही आंसर है हेरोडोटस। अगला प्रश्न है, Mahajanpad काल में श्रेणियों के संचालन को क्या कहा जाता था? उसे कहा जाता श्रेष्ठिन। अगला प्रश्न है, गृहपति का अर्थ क्या है? धनी किसान। अगला प्रश्न है, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए। तो सूची एक में कुछ ऑप्शंस दिए गए हैं। तो अष्टकुलक जो एक परामर्शदायी संस्था थी, महामात्र जो कि उच्च कोटि के अधिकारी को कहा जाता था, बलि साधक जो कि किसानों से कर वसूलने वाला अधिकारी होता था। चौथा ऑप्शन है शौलिक या शुल्काध्यक्ष जो शिल्पियों और व्यापारियों से शुल्क या चुंगी वसूल करने वाला अधिकारी होता था। अगला प्रश्न है, मगध के किस प्रारंभिक शासक ने राज्यारोहण के लिए अपने पिता की हत्या की तथा इसी कारण अपने पुत्र द्वारा मारा गया? तो इसका सही आंसर है अजातशत्रु। दोनों अजातशत्रु और बिंबिसार दोनों हर्यंक वंश के शासक थे। अजातशत्रु बिंबिसार का पुत्र था। अगला प्रश्न है, विश्व का पहला गणतंत्र वैशाली में किसके द्वारा स्थापित किया गया? और इसका सही आंसर है लिच्छवी के द्वारा। सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए और नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चुनाव कीजिए। दोस्तों, सूची एक में Mahajanpad के बारे में बताया गया है और सूची दो में उसकी राजधानी कौन सी थी? तो कुरु की राजधानी इंद्रप्रस्थ थी, पांचाल की राजधानी अहिच्छत्र थी, कौशल की राजधानी साकेत थी और वत्स की राजधानी कौशाम्बी थी। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन एक बौद्ध ग्रह बौद्ध ग्रंथ सोलह महाजनपदों का उल्लेख करता है? तो इसका सही आंसर है अंगुत्तर निकाय। दोस्तों, ये प्रश्न बार बार पूछा जा रहा है तो इसे आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक मगध साम्राज्य की राजधानी नहीं रही? इसका सही आंसर है कौशाम्बी। दोस्तों, ग्रीव गिरिव्रज, राजगृह और पाटलिपुत्र, ये तीनों मगध साम्राज्य की राजधानी रही थी।
दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कीजिए ताकि आपको इसी तरह के अपडेट्स मिलते रहें। दोस्तों, आपके लाइक से और आपके सब्सक्रिप्शन से मुझे बहुत इंकरेजमेंट मिलती है, तो मुझे ये ऑलवेज मोटिवेट करती है कि मैं इस तरह के वीडियोस आपके लिए बनाता रहूँ। वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में।